अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको कद्दू का dalcha हरी मिर्ची में बनाना बता रही हूँ। उसके लिए मैं हंडी चढ़ाई, एक डली प्याज कट कर ली, प्याज डालूंगी, 3 चमचे ऑयल डालूंगी, करियापाल डालूंगी और इसमें थोड़ा चिकना और गोश्त डालूंगी, टेस्ट अच्छा होता। हरी मिर्ची को मैं ग्राइंड कर ली, बड़ा आधा चमचा अदरक लहसुन, हाफ टी स्पून हल्दी। देखिए मैं हरी मिर्ची ग्राइंड कर ली। हरी मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। मैं 2 चमचे हरी मिर्ची डाल रही हूँ। चलिए मैं अब इसमें टमाटर डाल रही हूँ। थोड़ी देर फ्राई करेंगे अपन। उसके बाद में मैं देखिए 2 बॉल्स मसूर की दाल ली, वो भी डाल दे रही हूँ इसमें। मैं आज अलग टाइप से बता रही हूँ आपको dalcha, पूरा एंडिंग तक देखिए। देखिए मैं दाल डाल के पूरा मिक्स कर ले रही हूँ। एक 5 मिनट पानी डाल के मैं कुक करके पका के फिर आपको बताऊंगी। उसके बाद कद्दू डालूंगी इसमें। चलिए देखिए मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। अब मैं लिड कवर करूँगी। एक 5 मिनट 7 मिनट के बाद आपको लिड हटा के बताऊंगी। देखिए मैं अब लिड कवर कर दूँगी। चलिए अब लिड हटा के देखेंगे। देखिए तकरीबन दाल गल गई। अब मैं इस देखिए तकरीबन गल गई दाल। अब मैं इसमें कद्दू डाल दूँगी।
कद्दू मैं छील के कट करके वॉश करके रख ली थी, लिड कवर कर दे रही हूँ। अब अपन इसमें नमक डालेंगे क्योंकि दाल पूरी गल गई ना। मैं 2 चमचे डाल रही हूँ क्योंकि खट्टा डालना है, आप आपके हिसाब से डालिए नमक। और मैं अब इसमें गरम मसाला भी डाल दूँगी। मैं पिसावा गरम मसाला डाल रही हूँ, आप चाहे तो खड़ा मसाला भी डाल सकते, दालचीनी वो। देखिए पाव चमचा मैं गरम मसाला डाल रही हूँ। मैं हिला के एक 5 मिनट हाई फ्लेम पे पका के मैं उसके बाद में सिम स्लो पे कर दूँगी, सिम पे कद्दू गलने के वास्ते। अगर मैं ज़्यादा देर हाई पे पकाई तो फिर ये नीचे दाल पकड़ लेती। और अपन इसमें अभी खट्टा डालना है तो मैं पानी नहीं डालूँगी, इसमें कद्दू गलाऊँगी। एक 5 मिनट के बाद मैं स्लो पे कर दूँगी। ये मैं अब लिड हटा रही हूँ, कद्दू का क्या पोजीशन है देखेंगे। देखिए कद्दुआ गल गए, देखिए गल गए कद्दुआ। अब इसमें अपन खट्टा डाल देंगे। देखिए कितना जल्दी बन गया, नहीं तो अलग दाल गला के करके ये बहुत आसानी से बनता और बहुत टेस्टी होता। मैं एक मुट्ठी इमली भिगने डाली थी। खट्टा आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए, कोई कम खाते कोई ज़्यादा खाते। खाली अगर आपको ज़्यादा खट्टा नहीं खाते तो टमाटरों का भी बना सकते हैं। अब मैं जैसा बनाई वैसे ही बना के थोड़ा पतला कर लिए तो हो जाता, ये खट्टा नहीं डालते।
मैं आपको बोली थी 5 मिनट के बाद मैं सिम पे पकाऊंगी। मैं 5 मिनट के बाद सिम पे करके पकाई। 5 से 7 मिनट के अंदर कद्दुआं गल गए। देखिए आप, कद्दू गल जाता, गोश्त गल जाता, सब गल जाता इसमें हंडी में बनाए तो। नहीं भी बनाए तो आप भगोने में भी मैं बताई वैसा बताई सो वैसी बनाइए। अब मैं खट्टा पकने के लिए लिड कवर कर रही हूँ, 5 मिनट के बाद बताती हूँ। चलिए अब देखेंगे क्या पोजीशन है। चलिए माशाल्लाह अच्छा पक रहा dalcha. मैं इसमें कोतमीर डालूंगी। अब देखिए dalcha बनके रेडी हो गया। मैं जैसा बताई आपको वैसा बनाइए, बहुत टेस्टी होता हरी मिर्ची का कद्दू का dalcha, बिल्कुल कच्ची इमली का टेस्ट आता। और जो है सो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे डिश को शेयर करिए, कमेंट करिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। जब भी कोई नई डिश अपलोड करूंगी तो आप तक पहले पहुंचेंगी। फिर मिलेंगे नई डिश के साथ। अल्लाह हाफिज़।